नमस्कार दोस्तों, current affairs revision for prelim 2020 में आपका स्वागत है। Environment से संबंधित Current Affairs की रिवीजन का ये हमारा पंद्रहवां लेक्चर है। इस वीडियो में हम अगस्त महीने के Environment से संबंधित Current Affairs को रिवाइज करेंगे। डिस्कशन का फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल
अफ्रीकन चीता के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? मैसूर की जो चिड़ियाघर है वहां पर तीन अफ्रीकन चीता को लाया गया है साउथ अफ्रीका से। मैसूर का चिड़ियाघर एक मेल और दो फीमेल अफ्रीकन चीता को लाने में कामयाब हो पाया है। कहां से? साउथ अफ्रीका के चीता कंजर्वेशन सेंटर से, एनिमल एक्सचेंज प्रोग्राम के अंतर्गत। मैसूर का चिड़ियाघर देखो हमारे देश में दूसरा चिड़ियाघर है हैदराबाद चिड़ियाघर के बाद, जो कि अफ्रीकन चीता को लेकर आया है। अफ्रीकन चीता की टोटल जो पॉपुलेशन है वर्ल्ड में 6500 से लेकर 7000 के बीच में है। ये एशियाटिक चीता से साइज में बड़े हैं। कंजर्वेशन स्टेटस की बात करें, ये आयुषियन की रेड लिस्ट में वल्नरेबल कैटेगरी में आते हैं। साइट्स के कन्वेंशन में अपेंडिक्स वन में आते हैं। अगर देखो हम बात करें एशियाटिक चीता की, एशियाटिक चीता इंडिया में तो मिलते नहीं हैं। अभी एशियाटिक चीता पूरे वर्ल्ड में सिर्फ 40 से 50 के बीच में है, वो भी ईरान में। और एशियाटिक चीता जो है आयुषियन की रेड लिस्ट में क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में आते हैं।
Important article alliance to end plastic waste के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? देखो इस अलायंस ने अनाउंस किया है कि आने वाले पाँच सालों में ये अलायंस इंडिया में 70 मिलियन से लेके 100 मिलियन डॉलर इन्वेस्ट करेगा ताकि प्लास्टिक वेस्ट को इंडिया से ख़त्म किया जा सके। इस अलायंस के बारे में हम डिस्कस करें, इस्टाब्लिश इसे किया गया था 2019 में। ये एक इंटरनेशनल नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। कहाँ पे हेडक्वार्टर है? सिंगापुर में। किस उद्देश्य के साथ इस ऑर्गेनाइजेशन को इस्टाब्लिश किया गया था? उद्देश्य देखो जैसा नाम से ही पता लगता है, वर्ल्ड से प्लास्टिक वेस्ट को ख़त्म करना। ये देखो विभिन्न देशों की गवर्नमेंट्स एनवायरमेंटल और इकोनॉमिक डेवलपमेंट से संबंधित एनजीओज और कमिटीज़ के साथ मिलकर काम करता है ताकि Environment से प्लास्टिक वेस्ट को ख़त्म किया जा सके। फोकस एरियाज क्या क्या हैं इस अलायंस के? अलायंस देखो चार स्ट्रेटेजिक एरियाज में सॉल्यूशन पर फोकस करता है। सबसे पहले इंफ्रास्ट्रक्चर। इंफ्रास्ट्रक्चर ऐसा होना चाहिए कि प्लास्टिक का कम से कम इस्तेमाल हो। अगर प्लास्टिक इस्तेमाल होता भी है तो उसको रीयूज़ किया जाए, उसकी रिसाइकलिंग हो। उसके बाद दूसरा स्ट्रेटेजिक एरिया इनोवेशन, तीसरा एजुकेशन एंड एंगेजमेंट और सबसे लास्ट में क्लीन अप। इसके बाद मेंबर्स की अगर हम बात करें, देखो, प्लास्टिक वैल्यू चेन में शामिल 50 के आसपास कंपनीज और ऑर्गेनाइजेशन मेंबर हैं इस अलायंस में। प्लास्टिक वैल्यू चेन में शामिल होना मतलब देखो कुछ कंपनीज ऐसी होंगी जो प्लास्टिक को मैन्युफैक्चर करती हैं, कुछ ऐसी होंगी जो प्लास्टिक का इस्तेमाल करती हैं पैकेजिंग के लिए, जैसे लेज का पैकेट है, और कुछ कंपनीज ऐसी भी होंगी जो प्लास्टिक की रिसाइकलिंग करती हैं। तो इस प्रकार की 50 से अधिक, 50 के आसपास कंपनीज और ऑर्गेनाइजेशंस मेंबर हैं इस अलायंस में। हमारे इंडिया की अगर हम बात करें, हमारे इंडिया में प्रोजेक्ट एविरल चलाया जा रहा है इस अलायंस के द्वारा, और इस प्रोजेक्ट एविरल का मकसद ये है गंगा नदी से प्लास्टिक वेस्ट को रिड्यूस करना। इंपॉर्टेंट आर्टिकल ओरस कन्वेंशन के बारे में है। कंटेस्ट की बात हम बाद में करेंगे, पहले बात करते हैं इस कन्वेंशन के बारे में। इस कन्वेंशन को U N E C E, U N का मतलब है यहाँ पर यूनाइटेड नेशंस और ई सी ई का मतलब है economic commission for Europe. U N E C E convention on access to information, public participation in decision making and access to justice in environmental matters के नाम से भी जाना जाता है। मतलब ये पूरा जो नाम है ये आप पुकार लीजिए या फिर ओरस कन्वेंशन पुकार लीजिए, एक ही बात है। ओरस देखो वैसे एक सिटी है डेनमार्क की जहां पे ये कन्वेंशन साइन हुई थी, इसीलिए कन्वेंशन का नाम पड़ गया ओरस कन्वेंशन। अगर यूपीएससी पूछ ले ओरस कहाँ पे है, डेनमार्क में है। कब साइन हुई थी? 25 जून 1998। फोर्स में कब एंटर की इस कन्वेंशन ने? 30 अक्टूबर 2001। मार्च 2014 तक 47 पार्टीज हैं इस कन्वेंशन में, 46 तो देखो देश और एक यूरोपियन यूनियन। और ख़ास बात देखो ये है, सभी देश जिन्होंने इस कन्वेंशन को रेटिफाई किया है वो यूरोप के देश हैं या फिर सेंट्रल एशिया के देश हैं। इंडिया ने इस कन्वेंशन को रेटिफाई नहीं किया है। ये कन्वेंशन क्या बोलती है? ये कन्वेंशन देखो ये बोलती है कि इन्वायरमेंटल राइट्स और ह्यूमन राइट्स जो हैं आपस में लिंक्ड हैं। सभी स्टेट्स को प्रेजेंट जनरेशन की ज़रूरतों को पूरा करते वक्त फ्यूचर जनरेशन्स का ख्याल रखना चाहिए। ये कन्वेंशन बोलती है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट को अचीव किया जा सकता है सभी स्टेक होल्डर्स की इन्वॉल्वमेंट की सहायता से। ये कन्वेंशन गवर्नमेंट अकाउंटेबिलिटी को लिंक करती है Environment प्रोटेक्शन के साथ। इसके अलावा ये कन्वेंशन फोकस करती है इंटरेक्शन होनी चाहिए पब्लिक और पब्लिक अथॉरिटीज़ के बीच बिल्कुल डेमोक्रेटिक मैनर में। कन्वेंशन देखो सुर्खियों में इसलिए आई है क्योंकि अभी सरकार के द्वारा ड्राफ्ट Environment इम्पैक्ट असेसमेंट जो रिलीज किया गया है उस पर बहुत से एक्सपर्ट्स सवालिया चिन्ह लगा रहे हैं। वो बोल रहे हैं कि वैसे तो इंडिया ने इस कन्वेंशन को साइन नहीं किया है या फिर रेटिफाई नहीं किया है, बट यूरोप के जो देश हैं वो कानून बनाते वक्त इस कन्वेंशन को फॉलो करते हैं, तो इंडिया को भी इस कन्वेंशन के प्रोविजंस को मोरली फॉलो करना चाहिए Environment को प्रोटेक्ट करने के लिए। समझ गए? तो अगर यूपीएससी पूछ सकती है कि ये ओरस कन्वेंशन किससे संबंधित है तो अब आप बता सकते हो। चलते हैं आगे।
Next article association of renewable energy agencies of states के बारे में है, यानी एरियाज। क्या कंटेस्ट है? हाल ही में यूनियन गवर्नमेंट ने एरियाज के लिए यानी association of renewable energy agencies of states के लिए एक वेबसाइट लॉन्च की है। क्या ये एरियाज? ये एरियाज देखो एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है जिस पर आकर जो स्टेट नोडल एजेंसीज हैं रिन्यूएबल एनर्जी के लिए, अलग-अलग राज्यों में आपको पता है रिन्यूएबल एनर्जी के लिए नोडल एजेंसी होती हैं, तो अलग-अलग राज्यों की नोडल एजेंसीज इस प्लेटफॉर्म पे आके आपस में इंटरेक्ट कर सकते हैं, एक दूसरे के एक्सपीरियंस से सीख सकते हैं, बेस्ट प्रैक्टिसेस को शेयर कर सकते हैं, नई-नई जो टेक्नोलॉजीज आई हैं उनके बारे में चर्चा कर सकते हैं, स्कीम्स और प्रोग्राम्स के बारे में बात कर सकते हैं। मेंबर्स की बात करें, union minister for new and renewable energy जो है वो पैट्रन होते हैं इस एसोसिएशन के। इसके अलावा एसोसिएशन के एक्स ऑफिशियो प्रेसिडेंट होते हैं secretary of ministry of new and renewable energy, मतलब जो भी सेक्रेटरी होंगे वो प्रेसिडेंट होंगे इस एसोसिएशन के। और पैट्रन कौन होंगे? पैट्रन होंगे यानी संरक्षक होंगे union minister for new and renewable energy. दूसरे मेंबर्स की अगर हम बात करें, सभी स्टेट नोडल एजेंसीज जो है रिन्यूएबल एनर्जी के लिए वो भी मेंबर होंगी इस एसोसिएशन की। ये देखो एक सोसाइटी है जो रजिस्टर्ड है सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के अंतर्गत। चलते हैं आगे।
इसके बाद नेक्स्ट हमारा article air unique quality monitoring system के बारे में है। छोटा नाम है ए यू एम। क्या कंटेस्ट है? हाल ही में department of science and technology ने अपना एक air unique quality monitoring photonic system को रिवील किया है। क्या ये? देखो इंडिजिनस फोटोनिक सिस्टम है। फोटोनिक सिस्टम मतलब इस सिस्टम में फोटोन्स का इस्तेमाल होगा, और इंडिजिनस, इंडिजिनस मतलब हमने अपने आप से इस सिस्टम को डेवलप किया है।
ये इंस्टीट्यूट्स के नेम हैं, रिसर्च सेंटर्स के नेम हैं, जिन सबने मिल के इस सिस्टम को डेवलप किया है। इससे पहले कि हम नाम डिस्कस करें कौन से ऑर्गेनाइजेशन ने मिल के इस air unique quality monitoring system को डेवलप किया है, ये जान लेते हैं इसका काम क्या है। जैसे देखो नाम से ही जाहिर होता है, इस मॉनिटरिंग सिस्टम की सहायता से रियल टाइम बेसिस पर यानी साथ के साथ एयर क्वालिटी पैरामीटर्स को मॉनिटर किया जा सकता है। मतलब एयर की क्वालिटी कैसी है, पोल्यूटेंट्स अभी हैं, कौन से हैं, कितनी मात्रा में हैं, इन सब का पता लगाया जा सकता है। अब बात करते हैं किसके द्वारा डेवलप किया गया है। Department of science and technology का एक इनिशिएटिव है क्लीन एयर रिसर्च इनिशिएटिव। इसके बाद Gayatri Vidya Parishad scientific and industrial research centre, next GVP college of engineering Visakhapatnam. इन सबने मिलके इस air unique quality monitoring system को डेवलप किया है। इसमें देखो काफ़ी सारी टेक्नोलॉजीज की एप्लीकेशंस का इस्तेमाल होगा, जैसे laser back scattering, statistical mechanics, opto electronics, artificial intelligence, machine या फिर डीप लर्निंग, सबसे लास्ट में इंटरनेट ऑफ थिंग्स। इन सब टेक्नोलॉजीज की एप्लीकेशंस का इस्तेमाल होगा इस सिस्टम में। ये जो सिस्टम है वेरियस पोल्यूटेंट्स को एक ही समय में आइडेंटिफाई कर सकता है, क्लासीफाई, क्वांटिफाई, ये सब चीज़ें कर सकता है। इसके अलावा दूसरे मेट्रोलॉजिकल पैरामीटर्स को भी मॉनिटर कर सकता है एक ही समय में। काफ़ी पोर्टेबल है, जैसा आप तस्वीर से देख सकते हो। आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर कैरी आउट किया जा सकता है और एक्यूरेसी भी काफ़ी ज़्यादा है इस मॉनिटरिंग सिस्टम की। और जैसा हमने डिस्कस किया, रियल टाइम बेसिस पे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। लास्ट में क्लीन एयर रिसर्च इनिशिएटिव के बारे में भी जानकारी डिस्कस कर लेते हैं। ये लॉन्च किया गया था 2009 में department of science and technology के द्वारा। मकसद इस इनिशिएटिव को लॉन्च करने का ये था ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्च करना ताकि क्लीन एनर्जी की जो कॉस्ट है वो हमारे देश में कम हो सके। इसके लिए रिसर्च करनी पड़ेगी, इनोवेशंस लानी पड़ेगी, ह्यूमन और इंस्टीट्यूशनल कैपेसिटी डेवलपमेंट करनी पड़ेगी। अगर ये चीज़ें होंगी तो क्लीन एनर्जी की कॉस्ट हमारे देश में जो ज़्यादा है वो कम हो सकेगी, क्लीन एनर्जी का इस्तेमाल ज़्यादा होगा और इससे सीधा सीधा फ़ायदा ये होगा हवा में पोल्यूशन कम होगा, एयर और ज़्यादा क्लीन होगी। चलते हैं आगे। आजकल बीज के बारे में है। बीज का पूरा नाम है bio compost enriched eco friendly globule. क्या कंटेस्ट है? आईआईटी कानपुर के द्वारा इस प्रकार के इंडिजिनस सीड बॉल्स डेवलप किए गए हैं, जैसा आप तस्वीर में देख सकते हो। इन्हें ही नाम दिया गया है बीज, यानी bio compost enriched eco friendly globule. इस प्रकार के सीड बॉल्स में देखो काफ़ी सारे इंग्रेडिएंट्स होंगे, जैसे इंडिजिनस वैरायटी के सीड्स होंगे, कंपोस्ट होगा। कंपोस्ट मतलब जो सड़ा गला ऑर्गेनिक मटेरियल होता है जिसे फर्टिलाइजर के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। कंपोस्ट होगा और मिट्टी भी होगी। आमतौर पे देखो बीजों को जब हम बोते हैं तो खड्डा खोदना पड़ता है, खड्डा खोदना पड़ता है तो काफ़ी सारे लोग मिल के काम करते हैं। तो कोरोना ईरा में इस प्रकार से कोरोना वायरस के फैलने का खतरा रहता है, लेकिन ये सीड बॉल्स जो हैं ये देखो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मान लीजिए जगह डिसाइड कर ली, ये खेत है, यहाँ पे रखना है, यहाँ पे रखना है, यहाँ पे रखना है, तो सीधा जहाँ जहाँ पे जगह डिसाइड हुई है वहाँ पे सिर्फ ये रखना है सीड बॉल, कोई खड्डा नहीं खोदना। तो कोरोना वायरस के संक्रमण को यानी ट्रांसमिशन को रोका जा सकता है इस प्रकार के सीड बॉल्स की सहायता से। खड्डा वगैरह नहीं खोदना पड़ेगा, काम कम हो जाएगा और वाटर से कांटेक्ट में आते ही इन सीड बॉल्स से सीड जो है वो जर्मिनेट हो जाएंगे। किसने डेवलप किया है इस प्रकार के सीड बॉल्स को यानी बीज को? आईआईटी कानपुर ने। चलते हैं आगे। Next article butterflies species of Matheran के बारे में है। मैथरन क्या है? मैथरन देखो इंडिया का एक छोटा सा हिल स्टेशन है, वेस्टर्न घाट में पड़ता है और मुंबई मेट्रोपॉलिटन रीजन का पार्ट है। इसे मिनिस्ट्री ऑफ Environment के द्वारा इको सेंसिटिव रीजन नोटिफाई किया हुआ है। वैसे मैथरन का मतलब होता है फॉरेस्ट ऑन द फोरहेड। तो ये तो हमने जाना मैथरन के बारे में। अब कंटेक्स्ट ये है, हाल ही में बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के साइंटिस्ट ने एक रिसर्च पेपर पब्लिश किया। किसके ऊपर? मैथरन में उन बटरफ्लाइज के ऊपर जिनको भुला दिया गया है, यानी फॉरगॉटन बटरफ्लाइज के ऊपर। कहां पर? मैथरन में। और ये रिसर्च पेपर कहां पे पब्लिश हुआ? एक कम्युनिटी पीयर रिव्यूड जर्नल है बायोडाइवर्सिटी डेटा जर्नल, यहां पे रिसर्च पेपर पब्लिश हुआ। तो साइंटिस्ट ने अपने इस रिसर्च पेपर में यह बताया उनको मैथरन में 125 सालों के बाद 140 रेयर स्पीसीज मिली हैं, जिसमें से 77 तो नई हैं। पिछली बार देखो इस मैथरन इको सेंसिटिव जोन में बटरफ्लाइज को कोडिफाई किया गया था 1894 में। उस समय रिसर्चर्स ने 78 स्पीसीज को आइडेंटिफाई किया था। मैक्सिमम जो डाइवर्सिटी है बटरफ्लाइज की वो देखो रिकॉर्ड की गई थी विंटर सीजन के दौरान और सबसे कम की गई थी मानसून सीजन के दौरान 80।
बटरफ्लाइज की गिनती करने के लिए बायो स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स का इस्तेमाल किया जाता है। टीम ने बारकोड सिस्टम का इस्तेमाल किया सीजन्स को डिनोट करने के लिए और बटरफ्लाइज की एक्टिविटीज़ को डिनोट करने के लिए। ये जो सिस्टम होता है बारकोड वाला, ये देखो बायोलॉजिस्ट की मदद करता है बटरफ्लाइज को स्टडी करने में और बटरफ्लाइज से संबंधित डेटा को इफेक्टिवली और कंसाइसली प्रेजेंट करने में। सिग्निफिकेंस देखो इस रिसर्च के ये है, क्योंकि बटरफ्लाई इकोसिस्टम में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं, तो बटरफ्लाइज की संख्या कम है ज़्यादा है, इससे हमें ये पता लग सकता है इकोसिस्टम की फ़िलहाल हेल्थ कैसी है। चलते हैं आगे। आगे जाने से पहले बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के बारे में जान लेते हैं। इससे संबंधित क्वेश्चन यूपीएससी ने 2014 में प्री में पूछा था। ये देखो लार्जेस्ट नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है इंडिया में, जो कि बायोडाइवर्सिटी रिसर्च और बायोडाइवर्सिटी के कंजर्वेशन के दिशा में काम करती है। यूपीएससी ने इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा था, ये बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी जो है ये ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन है मिनिस्ट्री ऑफ Environment के अंदर, मतलब कुछ इस टाइप का था। तो ये गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, ये एनजीओ है। इसको इस्टेब्लिश किया गया था 15 सितंबर 1883 को, हेडक्वार्टर हॉर्नबिल हाउस मुंबई में है। ये ऑर्गेनाइजेशन बायोडाइवर्सिटी के रिसर्च के दिशा में जो एफर्ट्स लगाए जाते हैं उनको सपोर्ट करती है। कैसे? ग्रांट देकर, पैसा देके कि भैया रिसर्च आप ठीक से कर लो। इसके अलावा बायोडाइवर्सिटी से संबंधित जर्नल भी इस सोसाइटी के द्वारा पब्लिश किया जाता है और department of science and technology ने इस सोसाइटी को scientific and industrial research organisation का दर्जा दिया हुआ है। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल फिशिंग कैट्स की कोलरिंग के बारे में है। मेनली फिशिंग कैट्स के बारे में ये आर्टिकल है। क्या कंटेस्ट है? देश में देखो पहली बार प्रयास किए जा रहे हैं जो फिशिंग कैट्स हैं उनकी कोलरिंग की जाए। कोलरिंग मतलब गले में एक रेडियो कॉलर लगाया जाता है जिसकी सहायता से फिशिंग कैट की मूवमेंट्स को ट्रैक किया जा सकता है। मतलब जिस भी एनिमल के गले में, गर्दन में ये जो रेडियो कॉलर लगाया जाता है, फिर उसकी सहायता से वो एनिमल जहां पर भी जाता है उसकी मूवमेंट्स को ट्रैक किया जा सकता है। तो वाइल्ड लाइफ अथॉरिटीज़ को फ़ायदा ये होता है उस एनिमल के हैबिटेट के बारे में जानकारी मिल जाती है, ज़्यादा अच्छे से वाइल्ड लाइफ अथॉरिटीज़ उस एनिमल को कंजर्व कर पाती हैं। तो इसीलिए प्रयास किया जा रहा है पहली बार आंध्र प्रदेश में कोरिंगा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है आंध्र प्रदेश में, वहाँ पर 10 फिशिंग कैट्स को रेडियो कॉलर लगाया जाए। बात करें फिशिंग कैट की, इनका साइज देखो घर वाली बिल्ली से दो गुना होता है। ये रात को एक्टिव होती हैं। क्या खाती हैं? मेंढक, केकड़े, सांप, बर्ड्स या फिर उन स्क्वेंजर्स को जो बड़े एनिमल्स की लाश से मीट को कलेक्ट करते हैं।
हैबिटेट की बात करें, इंडिया में देखो फिशिंग कैट्स को देखा जा सकता है सुंदरबंस के मैनग्रोव फॉरेस्ट में, हिमालयास की तलहटी में यानी फुट हिल्स में, गंगा और ब्रह्मपुत्र रिवर वैलीज में और इसके साथ साथ वेस्टर्न घाट्स में। आयुषियन रेड लिस्ट में वल्नरेबल कैटेगरी में आती हैं फिशिंग कैट्स। साइट्स जो कन्वेंशन है इसकी अपेंडिक्स सेकंड में, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल 1 में। थ्रेट्स क्या हैं? आजकल देखो फिशिंग कैट का जो मैनग्रोव वाला हैबिटेट है वहाँ पर श्रिम्प फार्मिंग काफ़ी ज़्यादा होने लगी है। इस वजह से फिशिंग कैट्स का जो हैबिटेट है वो श्रिंक होता जा रहा है, मतलब कम होता जा रहा है। ये थ्रेट है। लास्ट में कोरिंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में भी हम जान लेते हैं। ये आंध्र प्रदेश में है। इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में मैनग्रोव और ड्राई डेसिडस ट्रॉपिकल फॉरेस्ट मिलते हैं। इवन देखो हमारे इंडिया में मैनग्रोव फॉरेस्ट का ये सेकंड लार्जेस्ट स्ट्रेच है। फोना की बात करें, यहाँ पर critically endangered white back vulture and long billed vulture, vulture यानी गिद्ध मिलते हैं। इसके अलावा यहाँ पर golden jackal, sea turtle, fishing cat, estuarine crocodile, small blue kingfisher, cattle egret, ये सब मिलते हैं। इसके अलावा देखो होप आइलैंड और सैक्रामेंटो आइलैंड, ये भी इस मैनग्रोव रीजन में लोकेटेड दो इंपॉर्टेंट नेस्टिंग साइट्स हैं। किन की? इंडेंजर्ड ओलिव रिडले टर्टल्स की। फिर से बोलता हूं, इस मैनग्रोव रीजन में जो ये दो आइलैंड्स हैं, होप आइलैंड और सैक्रामेंटो आइलैंड, ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट नेस्टिंग साइट्स हैं ओलिव रिडले टर्टल्स की। चलते हैं आगे। अगला आर्टिकल कॉमन इवनिंग ब्राउन के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? हाल ही में देखो कोयम्बटूर बेस्ड दर्शन एम त्रिवेदी ने इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में स्थान प्राप्त किया। किसके लिए? एक सिंगल बटरफ्लाई की फोटोग्राफिंग के लिए, और उस सिंगल बटरफ्लाई का नाम है common evening brown. Darshan M Trivedi ने इस तितली की 67 अलग-अलग पिक्चर्स ली और इसी के लिए उनका नाम दर्ज किया गया है India book of records for photographing में। हम बात करें कॉमन इवनिंग ब्राउन की, ये मेलानाइटस लेडा इस बटरफ्लाई की एक कॉमन स्पीसीज है। कहाँ कहाँ पे मिलती है? Africa, South Asia, South East Asia, इसके साथ साथ ऑस्ट्रेलिया के कुछ पार्ट्स में भी कॉमन इवनिंग ब्राउन तितली को देखा जा सकता है। ये देखो डान और डस्क के दौरान एक्टिव होती है, मतलब भोर के समय और शाम के समय। डान मतलब वो समय होता है जब सूर्योदय पूरी तरह से नहीं हुआ है लेकिन सूर्य की किरणें आना स्टार्ट हो गई हैं।
और कहाँ पर रहती है? थिकलेट फ्लोर, झाड़ियों का जो ग्रुप सा होता है उसके ऊपर ये तितली रहती है, सड़े हुए फ्रूट्स पर फीड करती है और ट्री सैप पर फीड करती है। बात की हमने कॉमन इवनिंग ब्राउन की, चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल ढोल के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? हाल ही में देखो एक स्टडी पब्लिश हुई जिसमें कहा गया कर्नाटक, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश इन राज्यों ने अच्छा काम किया है ढोल को कंजर्व करने की दिशा में। ढोल के बारे में हम बेसिक जानकारी डिस्कस करें। ये देखो सेंट्रल एशिया, साउथ एशिया और साउथ ईस्ट एशिया में मिलता है, मतलब मूल निवासी यहीं का है। अब यहाँ से ले जाके आप यूएसए में या फिर यूरोप में चिड़ियाघर में डाल दो, वो अलग बात है। दूसरे जो नाम हैं वो ढोल के इस प्रकार से हैं, Asiatic wild dog, Indian wild dog, whistling dog, red dog, mountain wolf. बहुत सारे नाम हैं ढोल के। देखो ढोल जो है हाईली सोशल एनिमल है, मतलब एक ही परिवार के एक वंश के काफ़ी सारे ढोल जो हैं वो मिलजुल के रहते हैं। कंजर्वेशन स्टेटस की बात करें, आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल 2 में साइट्स जो कन्वेंशन है इंडेंजर्ड स्पीसीज के इंटरनेशनल ट्रेड को रेगुलेट करने के लिए इस कन्वेंशन के अपेंडिक्स सेकंड में आता है। थ्रेट्स की बात करें, शिकार पहले के अपेक्षाकृत कम मिलता है ढोल को, हैबिटेट लॉस हो रहा है। हैबिटेट लॉस तो देखो आप हर एक एनिमल्स के संदर्भ में लिख सकते हो। इसके अलावा काफ़ी बार फार्मर्स जो हैं वो भी ढोल को मार देते हैं, क्योंकि ढोल जो है वो लाइव स्टॉक का शिकार करते हैं, जैसे गाय भैंस इनका, तो फार्मर्स मार देते हैं ढोल को। और कंपटीशन इनका होता है दूसरी कैट्स की स्पीसीज के साथ, जैसे टाइगर्स, लियोपर्ड्स, इसलिए शिकार काफ़ी कम मिलता है इनको कई एरियाज में, इसलिए इनकी संख्या कम हो रही है। और कंटेक्स्ट ये है कर्नाटक, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, इन्होंने अच्छा काम किया है ढोल के कंजर्वेशन में। चलते हैं आगे।
इंपॉर्टेंट आर्टिकल ड्रैगन फ्लाई फेस्टिवल के बारे में है। पहले तो हम इस ड्रैगन फ्लाई का मतलब जान लेते हैं। ड्रैगन फ्लाई देखो एरियल प्रीडेटर इंसेक्ट है। एरियल का मतलब हवा में ऑपरेट करने वाला, प्रीडेटर का मतलब वो एनिमल जो दूसरे एनिमल्स का शिकार करता है, और इंसेक्ट का मतलब आपको पता है कीट। ड्रैगन फ्लाई जो है सामान्यतः फ्रेश वाटर हैबिटेट के आसपास मिलते हैं। सिग्निफिकेंस इनकी ये है, ड्रैगन फ्लाइज बहुत ही इंपॉर्टेंट बायो इंडिकेटर का काम करते हैं। बायो इंडिकेटर के बारे में यूपीएससी क्वेश्चन पूछ सकती है। आप बताइए बायो इंडिकेटर का मतलब क्या होता है? जैसा देखो नाम से ही जाहिर है, नाम में इंडिकेटर है तो कुछ ना कुछ इंडिकेट करते हैं बायो इंडिकेटर। क्या इंडिकेट करते हैं?
किसी एरिया में इकोलॉजिकल हेल्थ कैसी है इसको इंडिकेट करते हैं। आप एग्जाम्पल लीजिए एल्गई ब्लूम। अगर देखो लेक में एल्गई ब्लूम है तो इसका मतलब लेक में कहीं ना कहीं न्यूट्रिएंट्स की मात्रा ज़्यादा है, यानी नाइट्रेट्स और फॉस्फेट्स की मात्रा ज़्यादा है। इसी वजह से जो एल्गई का अमाउंट है लेक में एकदम से बढ़ गया है और इसे ही कहा जाता है एल्गई ब्लूम। तो एल्गई ब्लूम ने हमें बता दिया कि लेक में नाइट्रेट्स और फॉस्फेट्स की मात्रा ज़्यादा है। उसी प्रकार से अगर किसी एरिया में लाइकेंस की मात्रा ज़्यादा है, मतलब उस एरिया में हवा काफ़ी ज़्यादा पोल्यूटेड है, तो लाइकेंस का ज़्यादा होना ये हमें इंडिकेट करता है एयर क्वालिटी ख़राब है। ठीक इसी प्रकार से ड्रैगन फ्लाई जो है ये भी बायो इंडिकेटर का काम करते हैं। इनकी सहायता से Environment में नेचुरल इकोसिस्टम की हेल्थ को असेस किया जा सकता है। वैसे देखो ये जो ड्रैगन फ्लाई इंसेक्ट्स हैं ना, ये अच्छे होते हैं। अच्छे क्यों होते हैं? ये दूसरे हार्मफुल मॉस्किटोज और इंसेक्ट्स को खा जाते हैं, तो किसानों को इनसे काफ़ी फ़ायदा भी होता है। उनको कम पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल करना पड़ता है और इनसे बदबू भी नहीं आती। अब बात करते हैं फेस्टिवल की, ड्रैगन फ्लाई फेस्टिवल। अपनी तरह का पहला यानी first ever state dragon fly festival organise होगा केरला में और इसको नाम दिया गया है थम्बी महोत्सवम 2020। ये ऑर्गेनाइज किया जाएगा World Wide Fund for Nature India की स्टेट यूनिट के द्वारा और सोसाइटी फॉर ओडोनेट स्टडीज के द्वारा मिलके। ओडोनेट एक प्रकार से ग्रुप है ड्रैगन फ्लाई जैसे इंसेक्ट्स का। इस ग्रुप में ड्रैगन फ्लाई, डेमसेल फ्लाई, ये सब इंसेक्ट्स आते हैं। और ये जो फेस्टिवल ऑर्गेनाइज होगा ये देखो नेशनल ड्रैगन फ्लाई फेस्टिवल का पार्ट होगा, जिसे ऑर्गेनाइज किया जाता है W W F India, Bombay natural history society और इंडियन ड्रैगन फ्लाई सोसाइटी के द्वारा मिलके। इस नेशनल ड्रैगन फ्लाई फेस्टिवल को कई सारी ऑर्गेनाइजेशंस के एसोसिएशन में ऑर्गेनाइज किया जाता है, जैसे national biodiversity board, UNEP, UNDP, IUCN और सबसे लास्ट में centre for environment conservation. Aim क्या है? एम तो देखो इस प्रकार के फेस्टिवल्स को ऑर्गेनाइज करने का एक ही होता है, ड्रैगन फ्लाइज की इंपॉर्टेंस के बारे में जागरूकता पैदा करना ताकि इनको कंजर्व किया जा सके। इस फेस्टिवल में ड्रैगन फ्लाई से संबंधित ट्रेनिंग रिसोर्स उपलब्ध करवाए जाएंगे, वेबिनार होगा, कंपटीशंस होंगे। मास्कोट जो है वो है पंटालू। आप ये स्क्रीन पे देख सकते हो, ये मास्कोट है ड्रैगन फ्लाई फेस्टिवल का। चलते हैं आगे। आगे जाने से पहले थोड़ा सा इस सोसाइटी के बारे में जान लीजिए। सोसाइटी फॉर ओडोनेट स्टडीज़ ये non political non profit organisation है।
जिसका काम ये है पब्लिक को जनता, पब्लिक को नॉलेज देना ओडोनेट के बारे में। ओडोनेट आपको पता ही है क्या है, ये वो ग्रुप है जिसमें ड्रैगन फ्लाई जैसे इंसेक्ट्स आते हैं। तो ओडोनेट्स के बारे में जागरूकता पैदा करना ये मकसद है इस सोसाइटी का। ये सोसाइटी साइंटिफिक स्टडीज़ कंडक्ट करती है ताकि ओडोनेट्स के अंदर जो इंसेक्ट्स आते हैं उनको कंजर्व किया जा सके, उनके हैबिटेट को कंजर्व किया जा सके। चलते हैं आगे। लाइकन के संदर्भ में एक चीज़ उल्टी बोल दी थी मैंने। मैंने ये बोल दिया था कि अगर एयर क्वालिटी अच्छी हो तो फिर वहाँ पे लाइकन नहीं मिलेंगे, और जहाँ पे पोल्यूशन ज़्यादा होगा वहाँ पे लाइकन ज़्यादा मिलेंगे, ऐसा मैंने कल बोला था। लेकिन उल्टा है, लाइकन क्या करते हैं, ये सल्फर डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। अब SO2 को एब्जॉर्ब कर लिया गया मतलब पोल्यूटेंट्स की संख्या कम हो गई, पोल्यूटेंट्स की संख्या कम हो गई मतलब एयर क्वालिटी इंप्रूव हो गई। तो कंसेप्ट ये है, लाइकन्स की संख्या अगर ज़्यादा होगी तो मतलब वहाँ पे एयर क्वालिटी अच्छी है, क्योंकि लाइकन्स SO2 को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, और SO2 ज़्यादा है, पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है, इसका मतलब वहाँ पे लाइकन नहीं है। तो समझ गए, कल थोड़ा सा उल्टा मैंने बता दिया था, फिर से बोलता हूँ, अगर एयर क्वालिटी अच्छी है किसी जगह पे तो वहाँ पे लाइकन्स ज़्यादा मिलेंगे, अगर पोल्यूशन ज़्यादा है, SO2 की मात्रा ज़्यादा है तो वहाँ पे लाइकन्स कम मिलेंगे।
नेक्स्ट आर्टिकल इंटरनेशनल सोलर अलायंस के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? वैसे तो देखो ये ऑर्गेनाइजेशन अक्सर सुर्खियों में आती रहती है और ये ऑर्गेनाइजेशन इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि इंडिया ने लीड किया है इस ऑर्गेनाइजेशन को इस्टेब्लिश करने में। तो अगर क्वेश्चन यूपीएससी को पूछना हो तो फिर काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में आता है इंटरनेशनल सोलर अलायंस। अभी फिर से क्यों न्यूज़ में आया है? देखो पहले ये था कि सिर्फ जो ट्रॉपिकल कंट्रीज़ हैं वही ज्वाइन कर सकते थे इंटरनेशनल सोलर अलायंस को, लेकिन अब इस अलायंस के एग्रीमेंट में एक अमेंडमेंट किया गया है कि यूएन के जो एक सौ बानवे मेंबर कंट्रीज़ हैं उनमें से कोई भी ज्वाइन कर सकता है इस अलायंस को। ये देखो एक मल्टीलेटरल फोरम है जिसको इंडिया और फ्रांस ने मिलकर इस्टेब्लिश किया था। 2015 में United Nations Framework Convention on Climate Change की 21वीं जब कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की मीटिंग ऑर्गेनाइज हुई थी उस मौके पर एम क्या है? एम ये है सोलर एनर्जी को एफिशिएंटली एक्सप्लॉइट करने की दिशा में काम करना, ताकि अभी जो विभिन्न देशों की डिपेंडेंस है फॉसिल फ्यूल्स के ऊपर, इस डिपेंडेंस को कम किया जा सके।
ये सब ऑब्जेक्टिव्स हैं। जैसे सोलर एनर्जी के पक्ष में इन्वेस्टमेंट को मोबिलाइज करना, कितनी 2030 आते आते हज़ार बिलियन डॉलर्स। इसके अलावा सोलर एनर्जी को यूटिलाइज करने में जो कॉमन चैलेंजेस आते हैं उनको कलेक्टिवली एड्रेस करना, सोलर एनर्जी के प्रोडक्शन की कॉस्ट को कम करने की दिशा में काम करना। इसके बाद सोलर टेक्नोलॉजी से संबंधित एप्लीकेशंस को डेवलप करने में हेल्प करना विभिन्न मेंबर कंट्रीज़ की, मतलब सोलर एनर्जी के क्षेत्र में ज़्यादा से ज़्यादा आर एन डी हो, इसे फैसिलिटेट करना। अभी तक देखो 87 कंट्रीज़ ने इंटरनेशनल सोलर अलायंस के फ्रेमवर्क एग्रीमेंट को साइन किया है, जिसमें से 67 कंट्रीज़ ने रेटिफाई किया है। हेडक्वार्टर हमारे देश में है, गुरुग्राम में। तो ये हमने बात की इंटरनेशनल सोलर अलायंस की ब्रीफ में।
नेक्स्ट टॉपिक है वो है महासीर के बारे में। महासीर इज अ फिश, एक रेयर फिश मिली है सिलेरू रिवर में। महाशीर करती क्या है? महाशीर एक, अ, स्पेसिफिक रेयर फिश है, बहुत ही कम मात्रा में मिलती है दुनिया में ये। इसका साइंटिफिक नाम है टोर। ये आईयूसीएन लिस्ट पे एंडेंजर्ड है, जो इसको हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनाता है। आईयूसीएन लिस्ट में जो भी एंडेंजर्ड एनिमल है हम उसके बारे में इन जनरल पता होना चाहिए। ये कहाँ मिलता है? नॉर्मली, नॉर्मली हिमालयन रीजन में पाया जाता है, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, नेपाल और भूटान में। यानी इसको ठंडे पानी की जरूरत होती है। पर ये मिला कहाँ है? ये मिला है हमें कहाँ पर? आंध्र प्रदेश में। किस रिवर के पास? सिलेरू रिवर के पास। अब सिलेरू गोदावरी की तरह से एक तरह से ट्रिब्यूटरी है, तो यहाँ पर मश-, म-, म-, महशीर का मिलना एक, अ, खास बात है। इसके अलावा जो गोल्डन महशीर है वो इसी की एक स्पीसीज है जो हिमालयन रीजन में मिलती है। जैसे मैंने आपको बताया, जो टेम्परेचर है वो 20 डिग्री सेल्सियस से ऊपर नहीं होना चाहिए क्योंकि ठंडे एरियाज में मिलती है ये। गोदावरी रिवर, रिवर में ऑलरेडी 135 फिश की स्पीसीज मिलती है जिनमें गोल्डन महशीर एक है उनमें से। तो आप इसका नाम याद रखिए, काफी रेयर है ये। और सिलेरू रिवर की बात आती है, सिलेरू रिवर कहाँ से आती है? तो माचकुंड रिवर ईस्टर्न घाट से बनती है ये और नॉर्थवर्ड जलापुट रिजर्वेयर तक जाती है उड़ीसा के बॉर्डर पर। इसके बाद ये सबरी रिवर में मिलती है और सबरी रिवर आगे जाकर गोदावरी रिवर में मिलती है। तो ये जो सिलेरू रिवर है, सबरी रिवर से कहाँ मिलती है? ये मिलती है आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा के ट्राई जंक्शन पे ये आके मिलती है सबरी रिवर से। ये फिश किस रिवर में मिली है? तो सिलेरू रिवर में। ये किससे मिलती है? ये मिलती है सबरी रिवर से और सबरी रिवर बाद में जाकर गोदावरी से मिल जाती है। ये जो सबरी रिवर से मिलती है वो एक ट्राई जंक्शन बाउंड्री है किसकी किसकी? आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा की। और एक फेमस रिजर्वेयर है बालीमेला रिजर्वेयर, जो सिलेरू रिवर पर ही है, जो कि मालकानगिरी डिस्ट्रिक्ट उड़ीसा में पाया जाता है। ये हो गई कहानी किसकी? महसीर की। महसीर क्या है? एक फिश है। कहाँ मिली है, कौन से राज्य में वो नदी बहती है, वो किस नदी की डिस्ट्रीब्यूटरी है, ट्रिब्यूटरी है, ये आपको पता होना चाहिए।
इंपॉर्टेंट आर्टिकल माइक्रोप्लास्टिक्स के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? एक जर्नल है जिसका नाम है नेचर कम्युनिकेशंस।
इस जर्नल में एक स्टडी पब्लिश हुई है जिसके अनुसार अटलांटिक ओशन में माइक्रोप्लास्टिक पोल्यूशन का जो टोटल अमाउंट है 11.6 मिलियन टन से लेके 21.1 मिलियन टन के बीच में है। माइक्रोप्लास्टिक्स के बारे में यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुकी है, तो माइक्रोप्लास्टिक्स के बारे में हम जान लेते हैं, उसके बाद आप क्वेश्चन भी अटेम्प्ट कीजिएगा। जैसा देखो नाम से ही पता लगता है, माइक्रोप्लास्टिक्स है तो प्लास्टिक्स, लेकिन साइज में छोटा, क्योंकि आगे माइक्रो लगा हुआ है। प्लास्टिक का वो टुकड़ा, प्लास्टिक का वो कचरा जिसका साइज 5 एम एम से कम है, एम एम मतलब मिलीमीटर, तो उसे कहा जाता है माइक्रोप्लास्टिक्स। माइक्रोप्लास्टिक्स को आप दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हो उनके सोर्स के आधार पर, प्राइमरी माइक्रोप्लास्टिक्स और सेकेंडरी माइक्रोप्लास्टिक्स। यहां पर देखें, देखो जो प्राइमरी माइक्रोप्लास्टिक्स होते हैं वो डायरेक्टली Environment में रिलीज होते हैं। ये छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं, जैसे कपड़ों की धुलाई होती है, लॉन्ड्रिंग होती है, तो छोटे-छोटे माइक्रोप्लास्टिक्स जो हैं वो Environment में रिलीज हो जाते हैं। इसके अलावा टायर चलते हैं सड़क पर तो भी छोटे-छोटे माइक्रोप्लास्टिक्स Environment में रिलीज हो जाते हैं। इसके अलावा जो पर्सनल केयर के प्रोडक्ट्स आप इस्तेमाल करते हो, जैसे सनस्क्रीन या फिर दूसरी क्रीम्स, उनसे भी माइक्रोप्लास्टिक्स रिलीज होते हैं। इसके बाद हम बात करें सेकेंडरी माइक्रोप्लास्टिक्स की। देखो जो बड़े प्लास्टिक्स के टुकड़े होते हैं, जैसे बैग्स, बोटल्स, मछली पकड़ने के लिए नेट, समय के अनुसार ये डिग्रेड करते रहते हैं, यानी इनका वियर एंड टीयर होता रहता है। तो जब इनका डिग्रेडेशन होता है, ये माइक्रोप्लास्टिक्स छोटे-छोटे Environment में रिलीज होते हैं। ये होते हैं सेकेंडरी माइक्रोप्लास्टिक्स। इफेक्ट क्या होता है माइक्रोप्लास्टिक्स का? देखो वेरियस वाटर सोर्सेज की सहायता से फाइनली ओशंस में चले जाते हैं माइक्रोप्लास्टिक्स, लेकिन ये जल्दी से डिग्रेड नहीं होते और लंबे समय तक ओशंस में पड़े रहते हैं। और जो मरीन एनिमल्स हैं वो इनको इंजेस्ट कर लेते हैं, इससे मरीन एनिमल्स की सेहत पर नुकसान पहुंचता है। और काफ़ी बार देखो मरीन एनिमल्स के थ्रू ह्यूमन बींग्स की फूड चेन में भी ये एंटर कर जाते हैं। तो माइक्रोप्लास्टिक से नुकसान काफ़ी ज़्यादा होता है। वेरियस स्टडीज़ के अनुसार ह्यूमन बींग्स जब माइक्रोप्लास्टिक्स को कंज्यूम करते हैं तो काफ़ी केमिकल्स रिलीज होते हैं जिनसे कैंसर भी हो सकता है। अब आप क्वेश्चन देख लीजिए जो यूपीएससी के द्वारा पूछा गया <coughs> सॉरी क्वेश्चन देख लीजिए जो यूपीएससी के द्वारा पूछा गया था। क्वेश्चन माइक्रोबीड्स के बारे में था, आप कंफ्यूज मत होइएगा। माइक्रोबीड्स एक प्रकार से टाइप है माइक्रोप्लास्टिक्स का।
देखो, फेस पर स्क्रबिंग के जो प्रोडक्ट्स होते हैं उनसे जो प्लास्टिक निकलता है स्पेसिफिकली उन्हें माइक्रोबीड्स कह दिया जाता है, जबकि ये एक प्रकार का माइक्रोप्लास्टिक ही है। तो ये चार ऑप्शन थे आपके सामने, आपको बताना था सही ऑप्शन कौन सा है। सबसे पहला वाला जो ऑप्शन है कि ये मरीन इकोसिस्टम के लिए नुकसानदायक माने जाते हैं, ये सही था, बाकी ऑप्शंस गलत थे। चलते हैं आगे।
Important article one sun one world one grid initiative के बारे में है। देखो, ये इनिशिएटिव प्रपोज किया गया था Union Ministry of New and Renewable Energy के द्वारा, बट अब इस मिनिस्ट्री ने इस प्रपोजल को होल्ड पर रख दिया है। है क्या ये इनिशिएटिव? जैसा देखो नाम से जाहिर होता है, इस इनिशिएटिव का मकसद ये था एक ऐसा ग्रिड इस्टेब्लिश किया जाए रिन्यूएबल एनर्जी के लिए जो विभिन्न देशों को आपस में कनेक्ट करे। अगर देखो ऐसा होता है तो इसका फायदा क्या होगा? इसका देखो सीधा सीधा फायदा ये होगा, जो भी देश इस ग्रिड के पार्ट होंगे, एक देश से रिन्यूएबल एनर्जी को दूसरे देश में ट्रांसमिट किया जा सकता है। अगर देखो बिल्कुल स्पेसिफिकली बात करें, अगर ये ग्रिड इस्टेब्लिश होता है तो 140 के आसपास देश पार्टिसिपेट करेंगे इस ग्रिड में, यानी 140 देशों में इस ग्रिड की कनेक्टिविटी होगी। एक कहावत है, द सन नेवर सेट्स। देखो वर्ल्ड के एक हिस्से में अगर रात होती है तो दूसरे हिस्से में दिन होता है, मतलब सूर्य कभी अस्त नहीं होता। तो इस इनिशिएटिव का विजन ये है, लगातार हर एक समय सोलर एनर्जी और दूसरी रिन्यूएबल एनर्जी को एक्सप्लोर किया जाए, यूटिलाइज किया जाए। शुरुआत में कनेक्टिविटी इस्टेब्लिश होगी एशिया में, Middle East, South Asia, South East Asia. शुरू में देखो इनको इंटरकनेक्ट किया जाएगा और बाद में तीसरे फेज में वर्ल्ड के दूसरे हिस्सों को इंटरकनेक्ट किया जाएगा। टेक्निकली असिस्टेंस प्रोग्राम है वर्ल्ड बैंक का, उसके अंतर्गत ये इनिशिएटिव इस्टेब्लिश किया जाएगा। इंडिया देखो इस पूरे इनिशिएटिव के सेंटर में होगा और सोलर स्पेक्ट्रम को दो ब्रॉड जोन्स में डिवाइड किया जा सकता है, एक फार ईस्ट, एक फार वेस्ट। फार ईस्ट में आएंगे ये देश Myanmar, Vietnam, Thailand, Laos, Cambodia, और फार वेस्ट में आएंगे मिडिल ईस्ट और अफ्रीकन रीजन के कंट्रीज। तीन फेसेस में ये इनिशिएटिव इंप्लीमेंट होगा। फर्स्ट फेज में देखो Middle East, South Asia, South East Asia, इन सबको इंटरकनेक्ट किया जाएगा। सेकंड फेज में सोलर और दूसरे रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज रिच जो रीजन्स हैं उनको इंटरकनेक्ट किया जाएगा। सबसे लास्ट फेज में
वर्ल्ड के बाकी हिस्से जिनको कनेक्ट किया जा सकता है वहाँ पर भी इस ग्रिड के थ्रू कनेक्टिविटी इस्टेब्लिश की जाएगी। तो ये इनिशिएटिव है one sun one world one grid initiative, but अभी के लिए इस इनिशिएटिव को होल्ड पर रख दिया गया है। चलते हैं आगे। Next article Pepam reserve forest के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? देखो, एक स्टडी पब्लिश हुई थी जिसके अनुसार पेपम रिजर्व फॉरेस्ट में काफ़ी तेज़ी से पेड़ काटे जा रहे हैं, यानी डिफॉरेस्टेशन हो रहा है। कहाँ पर है ये पेपम रिजर्व फॉरेस्ट? ये देखो अरुणाचल प्रदेश में है और एक important bird and biodiversity area है। हॉर्नबिल के लिए ये फेमस है। हॉर्नबिल्स का ये मेजर हैबिटेट है। ये देखो दो और important bird and biodiversity areas के बीच में पड़ता है, एक Itanagar wild life sanctuary east में और वेस्ट में पाके वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इन दोनों के बीच में पड़ता है। कौन से फॉरेस्ट यहाँ पर मिलते हैं? Sub tropical dry evergreen, semi evergreen forest. इसके साथ साथ जो हायर एरियाज हैं वहाँ पे sub tropical broad leaf hill forest में मिलते हैं। यहाँ पर देखो हॉर्नबिल की तीन स्पीसीज मिलती हैं, ग्रेट हॉर्नबिल, रीथ हॉर्नबिल और ओरिएंट पाइड हॉर्नबिल। चलते हैं आगे। नेक्स्ट हमारा article project dolphin and project lion के बारे में है। दोनों को एक एक करके डिस्कस करते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने ये दोनों प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए इंडिपेंडेंस डे के मौके पर, डॉल्फिन और लॉयन को प्रोटेक्ट करने के लिए, कंजर्व करने के लिए। सबसे पहले बात करते हैं प्रोजेक्ट डॉल्फिन की। मकसद क्या है? मकसद है गैंजेटिक डॉल्फिन्स को कंजर्व करना, दोनों रिवर वाली डॉल्फिन्स को भी और ओशियंस में जो डॉल्फिन्स मिलती हैं गैंजेटिक डॉल्फिन्स उनको भी। इस प्रोजेक्ट में देखो मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाएगा ताकि एक्वेटिक हैबिटेट में, मतलब डॉल्फिन्स का जो आवास होता है वहाँ पर डॉल्फिन्स को कंजर्व किया जा सके, बचाया जा सके, मेनली पोचिंग एक्टिविटीज़ से, मतलब जो शिकार किया जाता है डॉल्फिन का, मेनली इन एक्टिविटीज़ से डॉल्फिन को बचाया जा सके, वो भी मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके। Basic information Gangetic river dolphin के बारे में। इंडिया की नेशनल एक्वेटिक एनिमल है गैंजेटिक रिवर डॉल्फिन और ये कहाँ कहाँ पर मिलती है? गंगा, मेघना, ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम में, इंडिया, नेपाल और बांग्लादेश में मिलती है गैंजेटिक रिवर डॉल्फिन। आयुषन की रेड लिस्ट में इंडेंजर्ड कैटेगरी में आती है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अनुसार शेड्यूल वन में आती है। साइट्स जो इंटरनेशनल कन्वेंशन है इंडेंजर्ड स्पीसीज के ट्रेड को रेगुलेट करने के लिए, इस कन्वेंशन की अपेंडिक्स वन में आती है।
इसके बाद अब हम बात करते हैं प्रोजेक्ट लायन के बारे में। मकसद ये है इंडिया के एशियाटिक लायंस को कंजर्व करना। ये प्रोजेक्ट फोकस करेगा एशियाटिक लायन के हैबिटेट के डेवलपमेंट पर, मतलब जहां पर मिलते हैं एशियाटिक लायन, कहां पर मिलते हैं? गुजरात में सौराष्ट्र डिस्ट्रिक्ट में गिर नेशनल पार्क और आसपास के एरिया में मिलते हैं एशियाटिक लायन। वहां पर उनके हैबिटेट को डेवलप करना, मॉडर्न टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल करना लायन की मैनेजमेंट में, और लायंस को जो डिजीज इन्फेक्ट करते हैं, फॉर एग्जांपल आपको याद होगा पिछले दिनों कैनाइन डिस्टेम्पर की वजह से काफ़ी सारे एशियाटिक लायंस की डेथ हो गई थी। तो जो ये डिजीज इन्फेक्ट करते हैं लायंस को, इन्हें भी एड्रेस करना ताकि इन डिजीज की वजह से लायंस की डेथ ना हो। बेसिक जानकारी की बात करें, आयुष्यन की रेड लिस्ट में इंडेंजर्ड कैटेगरी में आते हैं। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अनुसार शेड्यूल 1 में, साइट्स कन्वेंशन के अनुसार अपेंडिक्स 1 में। चलते हैं आगे। Next article report on lead poisoning by UNICEF के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? यूनिसेफ ने एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर, जिसका नाम है प्योर अर्थ, यूनिसेफ ने इस ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर एक रिपोर्ट रिलीज की है जिसका नाम है the toxic truth children's exposure to lead pollution. देखो, रिपोर्ट में कहा गया है बच्चों को लेड पॉइजनिंग जो है काफ़ी बुरी तरीके से प्रभावित कर रही है। मतलब जैसा पहले सोचा गया था उससे कहीं अधिक लेड पॉइजनिंग बच्चों को प्रभावित कर रही है। टोटल पूरे वर्ल्ड में 800 मिलियन के आसपास बच्चे हैं और हर तीन में से एक जो बच्चा है उसके ब्लड लेवल में 5 माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर लेड मिलता है। ये देखो काफ़ी ज़्यादा है। मतलब अगर इसको कंट्रोल नहीं किया गया और ये बढ़ जाता है, बच्चों के ब्लड में लेड की मात्रा बढ़ती है, तो फिर इससे बच्चों के डेवलपमेंट पर काफ़ी असर पड़ सकता है। और ये जो हमने बात की कि हर तीन में से एक बच्चे के ब्लड में लेड मिलता है, इसमें देखो आधे जो बच्चे हैं वो तो साउथ एशिया में रहते हैं। लेड के बारे में देखो हम बेसिक इन्फॉर्मेशन डिस्कस करें। ये नेचुरली ओकरिंग एलिमेंट है, अर्थ के क्रस्ट में मिलता है कम अमाउंट में। वैसे लेड के यूज़ काफ़ी हैं, काफ़ी प्रोडक्ट्स में लेड का यूज़ होता है, जैसे paint, ceramics, pipes, plumbing material, gasoline, batteries, ammunition, cosmetics, इन सब में आपको लेड देखने को मिल जाएगा। बट देखो लेड के एक्सपोजर से ना सिर्फ ह्यूमन बींग्स बल्कि एनिमल्स की सेहत को भी नुकसान पहुंचता है। और ख़ास करके देखो बच्चे, बच्चों में, अब बच्चों के अगर ब्लड में लेड की मात्रा ज़्यादा होती है तो इससे बच्चों के दिमाग पर काफ़ी नेगेटिव असर पड़ता है। वैसे देखो एक अलायंस भी है लेड पेंट को एलिमिनेट करने के लिए, जिसे जॉइंटली लीड किया जा रहा है डब्ल्यू एच ओ और यू एन ई पी मतलब यूनाइटेड नेशंस Environment प्रोग्राम के द्वारा। मकसद क्या है इस अलायंस का? मकसद ये है, ये इंश्योर किया जाए कि लेड का एक्सपोजर ना हो बच्चों में और बच्चों के ब्लड में लेड एंटर ना करें। तो ये मकसद है इस अलायंस का। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल स्मोक टावर्स के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? देखो इस साल के शुरुआत में यानी जनवरी में सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया था कि आप अप्रैल से पहले पहले दिल्ली में दो स्मोक टावर लगाओ। आईआईटी बॉम्बे के प्रपोजल के बाद ऐसा आदेश दिया था सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को। और स्मोक टावर्स को लगाने का मकसद ये था कि पायलट बेसिस पे ट्राई किया जाए ये स्मोक टावर्स कैसे काम करते हैं, क्या ये सक्षम होंगे दिल्ली और आसपास के इलाकों की पोल्यूशन की समस्या को कम करने में। बट देखो सुप्रीम कोर्ट के आदेश को नहीं माना गया और 29 जुलाई को एक बार फिर से सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया कि भैया हमने आपको आदेश दिया था कि अप्रैल से पहले पहले ये दो लगने चाहिए, तो आपने क्यों नहीं लगाया? ये तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है, आपने हमारे आदेश की अवहेलना की है। तो शुरुआत में तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये बोला कि आईआईटी बॉम्बे जो है वो इस प्रोजेक्ट से पीछे हट गया है, लेकिन बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा कि आईआईटी बॉम्बे तैयार है इन स्मोक टावर्स के लिए और जल्द ही 36 करोड़ का एक एमओयू साइन हो सकता है। स्मोक टावर्स देखो सिंपली आप यूं कह सकते हो बड़े स्केल का एयर प्यूरिफायर, जैसे ए, कमरे में छोटा सा एयर प्यूरिफायर होता है जो कमरे की हवा को प्यूरिफाई करता है, तो ये स्मोक टावर एक बड़े स्केल का एयर प्यूरिफायर होगा जिसमें एयर फिल्टर की काफ़ी सारी लेयर्स होंगी और पोल्यूटेंट्स जो हवा में होंगे उनको निकाल देगा, अलग कर देगा ये एयर प्यूरिफायर यानी स्मोक टावर। यहाँ पे आगे थोड़ी और इंफॉर्मेशन दी हुई है। ये प्यूरिफायर के जो एग्जॉस्ट फैंस होंगे वो देखो हवा में 80% पर्टिकुलेट मैटर 2.5 और पर्टिकुलेट मैटर 10 पोल्यूटेंट्स को निकाल देंगे। फिल्टर की पेरिफेरीज पर कार्बन नैनोफाइबर लगे होंगे। ये कार्बन नैनोफाइबर मेजर कंपोनेंट होंगे इन स्मोक टावर्स में, जो कि मदद करेंगे एयर को प्यूरिफाई करने में। इस प्रोजेक्ट में देखो वैसे कोलैबोरेशन आईआईटी दिल्ली का भी है, इसके अलावा यूनिवर्सिटी ऑफ मिनेसोटा का भी है। इसके अलावा CPCB central pollution control board, ये भी इन्वॉल्व है इस प्रोजेक्ट में। तो ये हमने आर्टिकल डिस्कस किया स्मोक टावर के बारे में। यूपीएससी मान लीजिए ये पूछ ले क्या स्मोक टावर का मेजर कंपोनेंट कार्बन नैनोफाइबर्स हैं, तो आप बता सकते हो। नेक्स्ट आर्टिकल सुरक्षा पोर्टल के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? यूनियन Environment मिनिस्टर ने ये पोर्टल लॉन्च किया है वर्ल्ड एलिफेंट डे के मौके पर। ये देखो ह्यूमन एलिफेंट कंफ्लिक्ट के बारे में रियल टाइम इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा। जहां पर भी कुछ ऐसा कंफ्लिक्ट होता है ह्यूमन बींग्स के बीच और एनिमल्स के बीच, इंफॉर्मेशन अपलोड की जा सकती है इस पोर्टल पर, और उसके बाद अथॉरिटी जो है रिक्विजिट एक्शन लेंगी और कंफ्लिक्ट्स को मैनेज करेंगी। वैसे वर्ल्ड एलिफेंट डे हर साल 12 अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है। मकसद होता है अफ्रीकन एलिफेंट्स और एशियन एलिफेंट्स की कंजर्वेशन के बारे में अवेयरनेस फैलाना। कंजर्वेशन स्टेटस की बात करें, जो अफ्रीकन एलिफेंट्स हैं ये आयुषन की रेड लिस्ट में वल्नरेबल कैटेगरी में आते हैं और एशियन एलिफेंट्स इंडेंजर्ड कैटेगरी में आते हैं आयुषन की रेड लिस्ट में। हमारे देश में प्रोजेक्ट एलिफेंट लॉन्च किया गया था उन्नीस सौ बानवे में। ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। मकसद इसका ये है एलिफेंट्स, उनके हैबिटेट्स और कॉरिडोर्स को प्रोटेक्ट करना, मैन एनिमल कंफ्लिक्ट को एड्रेस करना और कैप्टिव एलिफेंट्स मतलब वो एलिफेंट्स जिनको कैप्चर किया हुआ है, जैसे कुछ एलिफेंट्स मंदिरों के पास होते हैं, आपने देखा होगा, तो ऐसे एलिफेंट्स को कहा जाता है कैप्टिव एलिफेंट्स। ऐसे एलिफेंट्स की वेलफेयर की दिशा में भी काम करना। क्वेश्चन इस प्रकार से बन जाता है जैसे project elephant is focused only on wild elephants, नहीं, वाइल्ड एलिफेंट्स भी और कैप्टिव एलिफेंट्स भी, दोनों तरह के एलिफेंट्स को प्रोटेक्ट करने की दिशा में काम करता है प्रोजेक्ट एलिफेंट। आगे देखो लियोपर्ड्स के ऊपर ट्रैफिक की स्टडी के बारे में आर्टिकल है। ट्रैफिक इंडिया, जिसके बाद, जिसके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे, पहले इस रिपोर्ट के बारे में डिस्कस करते हैं जो कि रिलीज की गई है ट्रैफिक इंडिया के द्वारा। एक प्रकार से पेपर रिलीज किया गया है जिसका नाम है spotted in illegal wildlife trade, a peek into ongoing poaching and illegal trade of leopards in India. इस पेपर में क्या कुछ कहा गया है, देखो 2015 से लेकर 2019 के बीच इंडिया में सात सौ सैंतालीस यानी 747 लियोपर्ड्स की डेथ हुई, जिसमें से पाँच सौ छियानवे यानी 596 इलीगल वाइल्ड लाइफ ट्रेड और इससे संबंधित एक्टिविटीज़ के कारण मारे गए। मतलब ज़्यादातर जो लियोपर्ड्स मारे जाते हैं वो इलीगल वाइल्ड लाइफ ट्रेड के कारण मारे जाते हैं और सबसे ज़्यादा पोचिंग के इंसिडेंट्स यानी लियोपर्ड्स के शिकार के इंसिडेंट्स सामने आए उत्तराखंड और महाराष्ट्र से। लियोपर्ड से देखो जो प्रोडक्ट्स प्राप्त होते हैं जैसे पंजे, दांत, हड्डियां, स्किन, इनमें से सबसे ज़्यादा जो डिमांड है वो स्किन की है।
मतलब जो इलीगल सामान सीज किया जाता है लियोपर्ड से संबंधित, उनमें से देखो 69% तो लियोपर्ड की स्किन से संबंधित होता है। इसके अलावा वैसे इंडिया के लियोपर्ड से संबंधित पिछला फॉर्मल सेंसस कंडक्ट हुआ था 2014 में, जिसमें यह पता लगा था कि लियोपर्ड्स की जनसंख्या हमारे देश में 12,000 से लेकर 14,000 के बीच में है। अब हम ट्रैफिक से संबंधित भी बेसिक जानकारी डिस्कस कर लेते हैं। ये देखो लीडिंग नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि काम करती है वाइल्ड एनिमल्स और प्लांट्स के इलीगल ट्रेड से संबंधित। मतलब कि वाइल्ड लाइफ एनिमल्स या फिर वाइल्ड प्लांट्स का जो इलीगल ट्रेड होता है उसको मॉनिटर करती है, ट्रैक करती है ये ऑर्गेनाइजेशन। ये एनजीओ है, 1976 में इसे इस्टेब्लिश किया गया था। किसके द्वारा? आईयूसीएन और डब्ल्यूडब्ल्यूएफ के द्वारा मिलके। कहाँ पे बेस्ड है ये ऑर्गेनाइजेशन? कैम्ब्रिज यूके में। देखो 2017 में यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था। आगे बढ़ने से पहले इंडियन लियोपर्ड के बारे में भी हम बेसिक जानकारी डिस्कस कर लेते हैं। देखो ये लियोपर्ड की सब स्पीशीज हैं जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में मिलती हैं। इंडिया, नेपाल, भूटान, पाकिस्तान के कुछ पार्ट्स में भी इंडियन लियोपर्ड को देखा जा सकता है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में स्टेटस वल्नरेबल है। थ्रेट्स की बात करें, हैबिटेट बाकी एनिमल्स की तरह इनका भी कम हो रहा है। Human animal conflict, illegal wild life trade, threats तो जनरल हैं, ज़्यादातर एनिमल्स के यही थ्रेट्स होते हैं। चलते हैं आगे। Next article world biofuel day के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? Ministry of petroleum and natural gas के द्वारा एक वेबिनार का आयोजन किया गया था वर्ल्ड बायोफ्यूल डे के मौके पर। थीम थी बायोफ्यूल्स टुवर्ड्स आत्मनिर्भर भारत। हर साल देखो 10 अगस्त का जो दिन है वो वर्ल्ड बायोफ्यूल डे के रूप में ऑब्जर्व किया जाता है। मकसद ये होता है लोगों में जागरूकता फैलाना कि conventional fossil fuels, for example diesel और पेट्रोलियम के बजाय नॉन फॉसिल फ्यूल्स का भी इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे बायोफ्यूल, और ये Environment के दृष्टिकोण से काफ़ी ज़्यादा सेफ हैं, मतलब पोल्यूशन फैलाने वाले नहीं हैं। हमारे देश में ministry of petroleum and natural gas 2015 के बाद से ही वर्ल्ड बायोफ्यूल डे सेलिब्रेट करता आया है। बायोफ्यूल होते क्या हैं? देखो जो फ्यूल बायोमास रिसोर्सेज से जनरेट होते हैं, प्रोड्यूस होते हैं, उन्हें बायोफ्यूल कहा जाता है। जैसे पौधे हैं, क्रॉप्स हैं, ये सब बायोमास रिसोर्सेज हैं। तो इनसे जो फ्यूल प्रोड्यूस होते हैं, चाहे वो लिक्विड फॉर्म में हो, सॉलिड हो, गैसियस हो, सबको कहा जाता है बायोफ्यूल। इनको पेट्रोल और डीजल की जगह इस्तेमाल किया जा सकता है ट्रांसपोर्ट पर्पजेज के लिए, स्टेशनरी, पोर्टेबल या फिर दूसरी एप्लीकेशंस के लिए। उसके बाद है क्लासिफिकेशन ऑफ बायोफ्यूल। जैसे देखो टेलीकॉम सेक्टर में जनरेशन्स है ना, one G, two G, three G, four G, five G, उसी प्रकार से इसमें भी जनरेशन्स हैं। फर्स्ट जनरेशन बायोफ्यूल कौन से हैं? देखो, जो बायोफ्यूल ड्राइव होते हैं starch, sugar, animal fat, vegetable oil, इन सब सोर्सेज से उनको कहा जाता है first generation biofuel. Second generation biofuel कौन से हैं? ये नॉन फूड क्रॉप से ड्राइव होते हैं, जैसे सेलुलोजिक बायोफ्यूल। इसके बाद वेस्ट बायोमास, जैसे देखो वीट और कॉर्न की फसल होती है, फसल के जो नीचे वाला पार्ट होता है उसे स्टोक कहा जाता है, हिंदी में कहा जाता है डंठल। इनका इस्तेमाल किया जा सकता है सेकेंड जनरेशन बायोफ्यूल्स को प्रोड्यूस करने के लिए। इसमें एडवांस्ड बायोफ्यूल्स जैसे बायोहाइड्रोजन, बायोमिथेनॉल, ये सब भी आते हैं। नेक्स्ट थर्ड जनरेशन बायोफ्यूल, ये स्पेशली इंजीनियर्ड एनर्जी क्रॉप से प्रोड्यूस होते हैं, फॉर एग्जांपल एल्गी। इसके बाद फोर्थ जनरेशन बायोफ्यूल्स, इनको जेनेटिकली मॉडिफाइड एल्गी से प्रोड्यूस किया जाता है ताकि बायोफ्यूल की प्रोडक्शन को इंक्रीज किया जा सके। तो ये हमने बायोफ्यूल्स के बारे में डिस्कस किया। बायोफ्यूल्स को प्रमोट करने के लिए दो इनिशिएटिव्स भी सरकार के द्वारा लॉन्च किए गए हैं। एक प्रधानमंत्री जीवन योजना, ये लॉन्च किया गया था 2019 में, यानी पिछले साल। Ministry of petroleum and natural gas का ये इनिशिएटिव है, ऑब्जेक्टिव है इंटीग्रेटेड बायोएथेनॉल प्रोजेक्ट्स के लिए, जिसमें यूज होगा लिग्नोसेलुलोजिक बायोमास या फिर दूसरे रिन्यूएबल फीड स्टॉक का। अगर कोई ये प्रोजेक्ट इस्टेब्लिश करता है तो उसको फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करना। इसके बाद नेक्स्ट इनिशिएटिव है सतत। सतत मतलब sustainable alternative towards affordable transportation. ये लॉन्च किया गया था दो साल पहले, यानी 2018 में। ये भी ministry of petroleum and natural gas का इनिशिएटिव है। इसमें कंप्रेस्ड बायोगैस को प्रमोट किया जाता है अल्टरनेटिव के तौर पर। ऑब्जेक्टिव ये है 2023 से पहले 5000 कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट इस्टेब्लिश किए जाए हमारे पूरे देश में। इससे कंप्रेस्ड बायोगैस ज़्यादा हमारे देश में प्रोड्यूस होगी और इसका इस्तेमाल ज़्यादा होगा ट्रांसपोर्ट सेक्टर में, डीजल और पेट्रोल का इस्तेमाल कम होगा। इसके बाद देखो 2018 में जो पॉलिसी आई थी, हम जल्दी से इसको भी रिवाइज कर ही लेते हैं। सबसे पहले 2030 से पहले 20% एथेनॉल की ब्लेंडिंग को इंश्योर करना पेट्रोल में और 5% बायोडीजल की ब्लेंडिंग को इंश्योर करना डीजल में। कब से पहले? 2030 से पहले। उसके बाद एडवांस्ड बायोफ्यूल पे फोकस करना और इसके लिए Viability gap funding scheme चलाने की बात कही गई है second generation ethanol bio refineries के लिए, जिस पे खर्च आएगा छः सालों में पाँच हज़ार करोड़। इसके अलावा additional tax incentive, higher purchase price as comparison to first generation biofuels. Next, biofuels की कैटेगराइजेशन जैसा हमने डिस्कस किया, first generation biofuel, second generation biofuel, उसकी बात कही गई है। नेक्स्ट, इथेनॉल प्रोक्योरमेंट के लिए जो रॉ मटेरियल होते हैं उनके स्कोप को इंक्रीज करना, जैसे sugar cane juice, other sugar containing materials, damaged as well as surplus food grains, इनसे बायोफ्यूल प्रोड्यूस किया जा सकता है, तो इनके स्कोप को इंक्रीज करना। Next, national biomass repository develop करना हमारे देश में बायोमास के अप्रेजल को कंडक्ट करके। इसके बाद नेक्स्ट, बायोडीजल प्रोडक्शन को एंकरेज करना, किससे? नॉन एडिबल ऑयल सीड से। इसके साथ साथ used cooking oil, short gestation crops, development of supply chain mechanism. इसके बाद रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर फोकस करना और सबसे लास्ट में नेशनल बायोफ्यूल कोऑर्डिनेशन कमेटी को सेटअप करना ministry of petroleum and natural gas के अंतर्गत। इसके साथ साथ वर्किंग ग्रुप्स ऑन बायोफ्यूल, इनको भी सेटअप करना। तो मेंस में भी इन पॉइंट्स का आप इस्तेमाल कर सकते हो और Prelim में भी सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि नेशनल पॉलिसी ऑन बायोफ्यूल में इनमें से कौन से जो पॉइंट्स हैं वो शामिल नहीं हैं। चलते हैं आगे।
तो इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.